नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। तो पीईटी 2023 जिसका EXAM DATE घोषित कर दिया गया है, आखिर कब होगा एग्ज़ाम? आप लोगों को लगता था कि पीईटी थोड़ी लेट आई है तो एग्ज़ाम भी लेट होगा, लेकिन बहुत लेट नहीं, पिछली बार जैसे अक्टूबर में हुआ था, ठीक है, तो इसी प्रकार से इस बार भी EXAM DATE आपको अक्टूबर में दे दिया। अभी चार तारीख को शायद इसका लास्ट डेट था फॉर्म सबमिशन का, और आप देख रहे हैं कि डायरेक्ट आपका EXAM DATE आ गया। तो यहाँ पर देख सकते हो कि यूपी ट्रिपल एस सी पीईटी को कराने में नहीं चूक रही है, बाकी उसके बाद पीईटी से आने वाली भर्ती के फॉर्म निकाल देती है, उसमें भी नहीं चूकती है। हाँ, उन भर्तियों का मेंस कराने में जो है इनको सालों, डेढ़ साल, दो साल लग जाता है। अभी तक लेखपाल का जो है देख रहे हो, अभी तक ज्वाइनिंग नहीं हुआ है, डीवी के लिए कहा गया। तो यही बात है, सबसे बड़ी बात तो ये फर्स्ट फेज तो बहुत जल्दी जल्दी कराते हैं, बाद में चलते चलते इनको कहानी कौन सी बीमारी हो जाती है कि एकदम इतने स्लो प्रोसेस से हो जाते हैं। और कुछ जो डिमेरिट है उसके लिए भी हमें आवाज़ उठानी पड़ेगी पीईटी के लिए, उस पर भी मैं परिचर्चा करूंगा। और जो स्ट्रेटजी एक होनी चाहिए आपकी कि इस चौवन दिनों में मात्र आपके पास गिना कुछ कुल मिला के गिन चुन के अगर आप देखो तो 50 से चौवन दिन दो आपके पास बचे हुए हैं। इन चौवन दिनों में आपको कैसे तैयारी करना है, कौन से स्कोर पे आप सेफ रहोगे। अगर कॉमन कट ऑफ नहीं बन पा रही है तो आप अब समझ रहे हो कि Safe Score क्या रहेगा किसी भी भर्ती में बैठना है तो, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, आपको बताते हैं कि क्या आपकी स्ट्रेटेजी होनी चाहिए पीईटी को लेकर और कौन सी डेट को निर्धारित की गई है EXAM DATE, इन सब के बारे में। चलने से पहले मैं बता दूं, जो लोग पीईटी की तैयारी करना चाहते हो और अपने स्कोर को अच्छा करना चाहते हो, देखो पीईटी का सिलेबस हर बार वही है और हर बार वही बच्चा देगा भी, ये भी जान लो कि ऐसा नहीं है कि कोई बच्चा नहीं देगा, क्योंकि नहीं देगा तो फिर आने वाले एग्जाम में यूपी ट्रिपल एस सी के आप बैठ भी नहीं पाओगे। और स्कोर को आपको अच्छा करना भी होता है, ये भी जरूरी है, आप सभी जान रहे हो। तो पीईटी आपको देना है, सिलेबस आपका वही है जो आप अभी तक पीईटी में पढ़ते आए हो, जो आप इतने भी पीछे के भी एग्जाम दिए होंगे। कुछ बच्चे इसमें फ्रेशर होंगे, कुछ पुराने ही होते हैं, अपने स्कोर को इन्हेंस करते हैं। तो जाहिर सी बात है आप में से मैक्सिमम लोगों ने पीईटी के सिलेबस को देखा है, उसके पेपर को दिया है, तो सिलेबस ऑलमोस्ट वही है। अब आपको स्ट्रेटजी आपको अलग अपनानी है कि कैसे जो नए बच्चे हैं उनके लिए भी इतने कम दिनों में आप कैसे प्रिपरेशन करोगे, क्या बेस्ट तरीका होना चाहिए। तो सबसे बेस्ट तरीका यही है कि आप कितना ज़्यादा इस पर प्रैक्टिस कर लेते हो और जो जो आपके स्कोरिंग सब्जेक्ट हैं उनको आप कैसे टारगेट करते हो। तो जो बच्चे तैयारी करना चाहते हैं, एक बार मैं उनसे बता दूं कि आप Pariksha Plus ऐप के द्वारा पूरा ये बैच एक प्रैक्टिस बैच ही है। आप अगर मैं बात करूं तो पूरा जो बैच है वो प्रैक्टिस बैच है, आप प्रैक्टिस बैच से जुड़ सकते हैं। इन द सेंस इसमें जो क्लासेस हैं, इसीलिए हम जान रहे थे कि जल्दी ही एग्जाम हो जाएगा। क्लासेस आपको रिकॉर्डेड दी गई हैं इसमें, और जो टेस्ट चल रहा है ना वो बहुत बेहतरीन तरीके से हम आपका प्रैक्टिस करा रहे हैं। आप देखोगे 499 का ये बैच है, 499 का बैच है। इसमें आपको जो वीडियो क्लासेस हैं वो एज ए रिकॉर्डेड है, ठीक है। ये आपको पूरा रिकॉर्डेड बैच है, ये ध्यान रखिएगा। स्टडी मटेरियल आपको एकदम पॉइंट टू पॉइंट कि आप वही फैक्ट आप याद कर लो क्या आने वाला है, ठीक है, उसी के एग्जाम पर्पज से बनाया गया, पूरा नोट्स बनाया गया। रही बात यहाँ पे फुल टेस्ट और सेक्शनल टेस्ट, ये कुल मिला के हमने जो टेस्ट यहाँ पर रखा है आपको 50 टेस्ट कवर करा रहे हैं पर डे। आपका शेड्यूल दिया गया है, पूरे बैच में आपको शेड्यूल दिया गया है, कब किस कौन सा सेक्शनल टेस्ट हम ले रहे हैं, कब फुल लेंथ टेस्ट ले रहे हैं। तो ये सेक्शनल टेस्ट और फुल लेंथ टेस्ट आपको कहीं ना कहीं स्कोर इनहेंस करने में मदद मिलेगा, ठीक है। आपके प्रीवियस ईयर पेपर को भी लगाया गया इसमें कि आप देख सकते हो कि कैसे क्वेश्चंस आए हैं अभी तक, ठीक है। तो उससे आपको जो है कहीं ना कहीं अंदाजा मिलेगा। अब जो लोग ज्वाइन हैं वो तो ठीक है, जो नहीं ज्वाइन किए हैं वो आप ज्वाइन कर सकते हैं। बेटर आपके टेस्ट की जो प्रिपरेशन है वो कराई जाएगी, बहुत सही तरीके से आपका प्रैक्टिस कराया जाएगा। अच्छे अच्छे क्वेश्चंस जो आपके चांसेस होते हैं, जहां से पीटी अभी तक देखा गया कि जो एजेंसीज को करा रही है कहां से डीआई के क्वेश्चन उठाती है, कितना टेक्निकल क्वेश्चन उठाती है। मैं वो वेबसाइट भी बता सकता हूं जिससे पिछले दो एग्जामों में क्वेश्चन उठाए गए हैं, ये ध्यान रखिएगा। चलिए, तो जो लोग नहीं जुड़े हैं वो Pariksha Plus ऐप या live dot Pariksha plus dot O R G से आप जाके वेबसाइट के थ्रू भी जुड़ सकते हैं। अभी हम बात करते हैं कि आखिर EXAM DATE आपकी कब की रखी गई है। ये रहा नोटिस। एग्जाम आपको दिया गया है कि पहले 16 अक्टूबर 15 16 को था, अब यहां पर साफ-साफ दिया गया है अक्टूबर में पिछली बार भी था और इस बार भी है 28/10/2023 और 29/10/2023। शनिवार रविवार को ये आपका एग्जाम होगा, ये ध्यान रखिएगा। अक्टूबर में ही है, यहां पर बोला गया है, सूचित किया जाता है कि विज्ञापन की लिखित परीक्षा आयोजन 28/10/2023 और 29/10/2000 को किया जाना प्रस्तावित है। उक्त परीक्षा में प्रवेश पत्र निर्गत किए जाने के संबंध में अभ्यर्थियों को वेबसाइट के माध्यम से पृथक से यथा समय सूचित किया जाएगा। तो ये दो डेट आपके निश्चित हैं, आप लोग एकदम तैयारी में लग जाइए। अब ये डेट चेंज नहीं होंगी, ये भी ध्यान रखिएगा। रही बात कि आपकी Strategy क्या होनी चाहिए, बेस्ट तरीका क्या होना चाहिए, ठीक है, और क्या Safe Score होना चाहिए, क्योंकि आप आजकल देख रहे हो जो भी वैकेंसी आ रही है, क्योंकि पीटी में कोई कॉमन कट ऑफ नाम का नहीं है, तो अगर आपके टॉप टेन परसेंट में अगर आप नहीं आ गए ना, सपोज करो आपके परसेंटाइल अच्छे नहीं है, आपके स्कोर अच्छे नहीं है, तो जो दो दो हजार तीन तीन हजार भर्ती आ रही है तो उसमें वही बच्चा तो हमेशा अप्लाई करेगा जो अच्छा स्कोर किया है। तो आप सभी को एक अच्छा स्कोर करना बहुत जरूरी हो गया है, या ये हो गया है कहीं ना कहीं गलत है, कहीं ना कहीं ये होना चाहिए कि एक कॉमन कट ऑफ होना चाहिए, लेकिन आयोग सुन ही नहीं रहा है, बच्चों की भी नहीं सुन रहा। तो आपकी स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए कि आप बहुत अच्छा स्कोर इसमें कर पाओ। जो ये आपके पास 52 दिन बचे हैं ना, 54 डेज, इनमें आप क्या कर सकते हो, कैसे आप पढ़ सकते हो। तो स्कोरिंग सब्जेक्ट की अगर हम बात करें, जिनके देखो मैं ये नहीं कहूंगा कि जिनका मैथ स्ट्रांग है वही स्कोर कर सकते हैं। आप ये समझ सकते हो कि जो डीआई है ना, तो जो डीआई है उसमें बेसिक मैथ्स तो आना चाहिए, क्योंकि ये ही एक आपका स्कोरिंग बोला भी जाए तो स्कोरिंग भी होता है, टफ भी होता है। ऐसा नहीं, फर्स्ट बार जब एग्जाम हुआ था पीईटी का तो उस समय जो डीआई था वो ठीक ठाक था, लेकिन जब दूसरा एग्जाम हुआ 22 वाला, उसमें डीआई अच्छा खासा पूछा था। ठीक है, फर्स्ट 2021 में उतनी डीआई ठीक थी, एक नॉर्मल डीआई था, लेकिन 22 में कुछ शिफ्ट के डीआई बहुत ही अच्छे पूछे गए, लेवल के पूछे गए थे। हाँ, कॉन्सेप्चुअल थे, टाइम टेकिंग थे, ये चीजें ध्यान रखिएगा। लेकिन अगर आपने डीआई पर फोकस कर लिया, प्रैक्टिस अच्छे से कर लिया, तो सपोज करो डीआई, मैथ्स और रीजनिंग मिला के, देखो मैथ्स रीजनिंग तो बहुत ही आसान आता है, ये 10 क्वेश्चन तो आपके झोली में है, पांच पांच क्वेश्चन में कोई आपको ज्यादा दिमाग नहीं लगाना होता है, दो तीन एनालॉजी से क्वेश्चन रहेगा, क्लासिफिकेशन से, ब्लड रिलेशन, यही सब क्वेश्चन रहता है। ठीक है, मैथ्स का सिलेबस जितना दिया उसी से रहता है, सिलेबस के बाहर नहीं पूछता है। डीआई में अगर मैं बात करूं तो डीआई में टोटल आपके क्या है, 20 क्वेश्चन आपके मार्क्स हैं, टोटल 20 मार्क्स। पांच जो का पांच क्या होता है, 10 क्वेश्चन आपके किससे हैं, ग्राफ से हैं, और 10 ही क्वेश्चन आपके किससे हैं, टेबल से हैं। तो ये ध्यान रखिएगा, इस पूरे में किसी भी पेपर में कोई 10 डीआई, कोई एक, चाहे टेबुलर हो चाहे ग्राफ हो, वही आपको हार्ड बनाया जाएगा। वही क्या बनाया जाएगा, आपका हार्ड बनाया जाएगा पेपर, ये ध्यान रखिएगा। एक डीआई हार्ड आएगी, जैसे 10-10 क्वेश्चन है ना, तो एक डीआई डिफिकल्ट होगी, एक आपका इजी रहेगा, एक इजी रहेगा, एक डिफिकल्ट। डिफिकल्ट का मतलब हो गया कि टाइम टेकिंग रहेगा, टाइम टेकिंग रहेगा और जब टाइम बीतता चला जाता है तो आप घबराते चले जाते हो। तो उसके लिए आपको पहले से ही एग्जाम हॉल की तरफ प्रैक्टिस करना पड़ेगा। तो आप यहां से 20, 10, 30 क्वेश्चन तो आपके बहुत ही एक तरह से बोला जाए इसमें गलत होने के चांस नहीं होते, क्योंकि आप इसमें तुक्का नहीं मारोगे। जब सॉल्व होगा तभी आप निकालोगे, नहीं तो छोड़ के आगे बढ़ जाओगे। तो इस 30 क्वेश्चन में आप आराम से 25 प्लस कर सकते हो स्कोर, ये ध्यान रखिएगा। 30 क्वेश्चन में, 20, 10, 30 क्वेश्चन में। इसके बाद अगर हम बात करें तो आपके पास बचता है क्या, रीजनिंग, हिंदी और हिंदी का पैसेज। ये टोटल आपको देगा कितना, 15 नंबर, ठीक है। हिंदी और हिंदी का पैसेज दो होगा वो आपके कुल मिला के 15 नंबर का मार्क्स रहेगा। और पिछली बार एक शिफ्ट में मैंने देखा था कि हिंदी के पैसेज ने रुला लिया था भाई, गजब के पैसेज पूछा गया था, ये ध्यान रखिएगा। बच्चों के जो सोच रहे थे कि ऐसा होगा, मतलब ऐसा नहीं था कि डायरेक्ट पैसेज से क्वेश्चन था। आप पैसेज को पढ़ोगे, उसको समझोगे, तब आंसर निकालोगे। तो ये भी नहीं, तो वही बात है, किसी में डीआई शिफ्ट में टफ होगा तो किसी में हिंदी टफ होगा, ये भी ध्यान रखिएगा। तो पैसेज में आप ये ना जोड़ के जाना कि हम बस उसी से आंसर दिखेगा, हम आंसर लिख लेंगे। आपको उस पैसेज को पढ़ना है और पढ़ के समझना है। तो ऐसे पैसेज पर भी आपको प्रैक्टिस करके जाना है। क्या करके जाना है, प्रैक्टिस। अगर आप इस प्रकार के पैसेज को प्रैक्टिस करोगे तो आप जाहिर सी बात है आपके कहीं ना कहीं दिमाग में वो रहेगा, हड़बड़ाहट नहीं रहेगी कि बार बार मैं वही पढ़ूं, ये चीज ध्यान रखिएगा। तो 15 क्वेश्चन ये है आपके पास। इसके बाद अगर हम बात करें तो आप मॉड एंशिएंट मेडिवल से 5 क्वेश्चन आएगा हिस्ट्री में, आप उसको छोड़ दो। मेरे कहने का मतलब आप मॉडर्न पढ़ो, ठीक है। मॉडर्न हिस्ट्री जितना भी है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन वाला मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ लो। पॉलिटी आपकी थोड़ी आसान होती है, जो जनरल चीजें पूछी जाती हैं वही पॉलिटी से भी पूछेगा। इंग्लिश पढ़ने की जरूरत नहीं है, इंग्लिश का पैसेज जो आएगा वो आप लोगों के लिए आसान आता है। 3 क्वेश्चन पैसेज से आता है, 2 वोकेब से आता है। तो आप ये 3 क्वेश्चन बिना पढ़े कर ले जाओगे। तो इंग्लिश पे फोकस नहीं होना है आप सभी को, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। साइंस पे भी आपको ज्यादा फोकस नहीं होना है। साइंस में भी आप बायोलॉजी को ज्यादा डिसीजेज यही सब पढ़ लो, क्योंकि सिलेबस नहीं दिया है क्या क्या पढ़ना है, सिर्फ साइंस लिख दिया है तो इसका मतलब आप पूरा उठा के पोथी पतरा मत पढ़ लो 5 क्वेश्चन के लिए, तो ये कोई वो जरूरी नहीं है। मैंने इसका आपको बता ही दिया। तो 10 क्वेश्चन ये हो गया, 15 मैंने हिंदी और पैसेज वाला बताया ही था, हिंदी और पैसेज वाला, और 30 क्वेश्चन आपको ये मैंने बताया था। तो 5 ये हो गया, 3 1 4 1 5, ठीक है। तो यहां 55 क्वेश्चन तो मैंने आपको दे दिया।
ठीक है, 55 क्वेश्चन ये आपका ऐसा क्वेश्चन है जो आप कहीं ना कहीं मैक्सिमम मार्क्स इसमें स्कोर कर सकते हो 55 में। पॉलिटी भी ऐसा आता है कि जो आप कर ले जाओगे पूरा, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है पूरा आपका हो जाए। मॉडर्न हिस्ट्री इसके लिए मैंने बोला एंशिएंट को छूने को नहीं बोला। इसके बाद से आप कहां नंबर उठा सकते हो, आप देखो नंबर उठाने के लिए आपको कहां पे उठा सकते हो, ये चीजें पार्ट हो गई, ज्योग्राफी हो गया। हाँ, ज्योग्राफी का जो पार्ट है, देखो मेन चीज आपका ये है कि 25 प्लस 15 जो है, 5 5 10, 2 1 3 1 4, ये 40 नंबर तो आपका जो है एकदम पूरा पक्का है कि क्योंकि यहां पर हाँ 25 प्लस 15 मैं नहीं बोल बोल रहा हूं, 30 10 40 45 मार्क्स, 30 क्वेश्चन ये, और मैं मार्क्स की बात नहीं बोल रहा, क्वेश्चन की बात बोल रहा हूं। 30 और 15 में बोलूं तो 5 3 45 क्वेश्चन आपका यहां पर है, जो अगर आपने डीआई रीजनिंग मैथ अच्छा कर लिया तो जो सही करोगे वही मार्क्स मिलेगा। और हिंदी वाला पोर्शन, हिंदी सबका अच्छा होता है, इसीलिए मैंने 45 क्वेश्चन की बात की है। बाकी आपके ये 45 के 45 में आपको कम से कम 40 मार्क्स स्कोर करने की काबिलियत रखना है, कम से कम 40 मार्क्स का, इससे कम नहीं, ठीक है। अब इसके बाद अगर हम बात करें, हाँ इसके बाद अगर हम बात करें तो आपके पास बच क्या जाता है, यहां पर देखना, ये 5 मॉडर्न 5 पॉलिटी, उसके बाद से आपको अगर मैं बात करूं 5 मॉडर्न 5 पॉलिटी 5 जियो और 5 इकोनॉमिक्स। इकोनॉमिक्स में भी आपको जो चीजें सिलेबस में दिया गया है उतना ही पढ़ना है। ज्योग्राफी भी फैक्चुअल बेस्ड आएगा, वही पढ़ना है। तो यहां पर अगर 5 5 10 15 5 को 20, 20 क्वेश्चन ये है, और इस 20 में कोशिश करो कि आपके 15 क्वेश्चन तो सही हो ही, 15 क्वेश्चन कहीं भी ना जाए, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। इस 20 में अगर आप 15 क्वेश्चन सही कर ले आते हो तब आप एक अच्छे स्कोर की तरफ बढ़ोगे। उसके बाद से आप जनरल अवेयरनेस को जो है टारगेट करिए। इसमें भी बोल दिया है कि ये ये पोर्शन हमें चाहिए, बुक्स एंड ऑथर हो गया, थोड़ा लेंदी होता है, रटना आपको पड़ता है कितना तक आप पढ़ ले जाओगे, लेकिन उससे पहले मैं यही बोलूंगा कि आप करंट अफेयर पर फोकस करना। जनरल अवेयरनेस क्योंकि दोनों का वेटेज सेम है। करंट अफेयर में क्या होगा ये ध्यान रखो कि करंट अफेयर में क्या होगा कि 10 क्वेश्चन जो आपका आएगा वो आपका 5 टू 6 मंथ, ये ध्यान रखिए, इसको अगर आप कवर कर ले जाते हो 5 से 6 महीने का करंट, तो इससे ज्यादा नहीं आएगा। और उस भी करंट में आपको रिसेंट के, रिसेंट के 4 मंथ अच्छे से करना है, जब EXAM DATE है ना उससे पहले के चार मंथ अच्छे से करना है, बाकी के दो तीन मंथ आप बस ऊपर ऊपर नॉलेज ले लो। तो रेगुलर बेसिस पर अगर आप करंट पढ़ रहे हो तो यह आपके लिए प्लस पॉइंट है कि दस में से नहीं कुछ तो आप सात नंबर अच्छे से स्कोर करोगे, छह से सात नंबर आप स्कोर करोगे। और यही टारगेट आपको इस जनरल अवेयरनेस में भी रखना है कि छह से सात नंबर यहां पर भी टारगेट आपको करना है, ये ध्यान रखिएगा। तो सात, अगर मैं यहां पर सात सात नंबर मारूं तो चौदह नंबर ये हो गया और पंद्रह चार उन्नीस यहां हो गया, पांच चार नौ <clears throat> एक एक दो, मान के चलो ऑन अप्रोक्स थर्टी क्वेश्चंस आपको यहां से बनाने हैं। ठीक है, कहां से बनाने हैं आपके तीस क्वेश्चन? तीस क्वेश्चन आपको मॉडर्न पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स और, और क्या, ये आपके जो पंद्रह मैंने कहा चौदह क्वेश्चन, तो चौदह क्वेश्चन आपके कहां से बनाने हैं? जीए और करंट अफेयर से। ठीक है, तो वही पंद्रह और पंद्रह आपको बनाने हैं मॉडर्न पॉलिटी, जियो और इकोनॉमिक्स से। तो यही आपके तीस क्वेश्चन अगर आप यहां से बना ले जाते हो, और पैंतालीस की मैंने यहां पर बात किया तो पांच ये हो जाएगा, चार तीन सात, पचहत्तर मार्क्स आपके आ गए। पचहत्तर मार्क्स आपके आ गए जब मैंने काट पीट के आपको बताया तो, क्योंकि ये मार्क्स अगर आपने पैंतालीस यहां सिक्योर किया है तो ठीक है। बाकी आपको ये इंग्लिश मार्क्स देगा ही देगा, ऐसा नहीं है, तीन नंबर आपको मिलेगा ही मिलेगा, तीन नंबर। साइंस में भी दो तीन नंबर आप लेके आओगे ही आओगे पांच क्वेश्चन में से, ये ध्यान रखो। और आपका कोई पार्ट बचा है, हाँ एंशिएंट और मेडिवल की मैं बात करूं, अगर आप बा-, दो बार तीन बार एग्जाम दिए हो तो जाहिर सी बात है पांच में से दो क्वेश्चन उसमें भी करोगे, तो दो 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 क्वेश्चन भी कर ले जाते हो तो आप अस्सी प्लस स्कोर कर ले जाओगे। और ये एक अच्छी बात है कि अस्सी से ऊपर, मतलब मेरा टारगेट है कि आप पचासी तक करके आओ, ये एक अच्छा स्कोर है कि आप पचासी मार्क्स लेके आते हो, बहुत बेहतरीन स्कोर होगा। ठीक है, लेकिन अस्सी तक आप पहुंच रहे हो, मैंने कहा पचहत्तर, ये भी बुरा मार्क्स नहीं है, आप यहां तक लाते हो आपकी परसेंटाइल, क्योंकि डिपेंड करेगा पेपर के लेवल पे। जैसे दो हज़ार इक्कीस की बात करें तो वहां आप मार्क्स अच्छे पाए हो, लेकिन परसेंटाइल आपका क्या था, एक तरह से सेम मार्क्स पे दो हज़ार इक्कीस और बाईस का कंपेयर करोगे तो दो हज़ार बाईस में परसेंटाइल अच्छी है उसी मार्क्स पे इक्कीस के कंपैरिजन में, इसलिए बाईस का पेपर थोड़ा सा ठीक ठाक था। वैसे ही तेईस में भी पेपर अब ठीक ठाक ही आएगा। अब इसलिए क्योंकि आपको पता है कि अब क्या सिलेबस है, कैसे पेपर का पैटर्न पूछ सकता है, ये सब चीजें पता है, इसलिए आपको कहीं ना कहीं चीजें जो हैं आपसे मॉडरेट लेवल से डिफिकल्ट लेवल तक शिफ्ट होंगी। ऐसा नहीं कि सबके सब इजी भी होता है, इसीलिए मार्क्स आते हैं बच्चों के। तो टारगेट यही रखो कि आप 80 से ऊपर टारगेट करिए स्कोर करने के लिए, 80 से लेकर 85 तक आप मार्क के चलिए। तो जैसा मैंने बताया, अगर आप ये स्ट्रेटजी अपनाते हो कि आपको किसी हालत में ये मुझे नहीं सुनना है कि सर मेरी डीआई कमजोर है, डीआई कमजोर है तो फिर दिक्कत होगी आपको, क्योंकि ये स्कोरिंग पार्ट है। अगर इस पे आपने मेहनत नहीं किया तो पीईटी में अच्छा स्कोर नहीं हो पाएगा। जनरली वही आप 50-60 के बीच में घूमोगे हमेशा, 60-65 इसी ही। आपको 15-20 नंबर और टॉलरेंस ऊपर लेके जाना है तो आपको डीआई अच्छा करना पड़ेगा, मैथ्स डीआई रीजनिंग अच्छी करनी पड़ेगी, तब आपके अच्छे स्कोर्स हो सकते हैं। ये ध्यान रखिएगा। तो स्ट्रेटेजी कुछ यही आप अपनाइए इन चौवन दिनों में कि आप, मैंने कहा साइंस मत पढ़िए, इंग्लिश मत पढ़िए, ठीक है, रीजनिंग भी कोई ज्यादा जरूरत नहीं है आपको पढ़ने का। मैथ्स में बेसिक कॉन्सेप्ट आपको नंबर सिस्टम और अर्थमेटिक के पता है, बहुत है, ठीक है, लेकिन डीआई पर ज्यादा मेहनत करिए, बहुत ज्यादा मेहनत करिए, और इधर हिंदी और करेंट और जनरल अवेयरनेस को फोकस करिए, बस ये चीजें तो आपने पढ़ा होगा मॉडर्न पॉलिटी, तो इनसे आप रिवाइज कर सकते हैं, वही फैक्ट जो बार-बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, खासकर यूपी ट्रिपल एस सी के, ठीक है। इन चीजों से आपका कहीं ना कहीं ये Safe Score एक बन जाएगा। रही बात, आप मैंने टेस्ट को बता ही दिया कि प्रीवियस पेपर को भी एनालाइज कर लीजिए एक बार। सभी लोग प्रीवियस पेपर जितना हुआ है प्रीवियस पेपर को एनालाइज कर लीजिए कि कैसे पेपर बनाया गया है। डीआई के क्वेश्चंस की अगर हम बात करें, डीआई के क्वेश्चंस कहां से प्रैक्टिस करोगे, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो डीआई के क्वेश्चंस आपको मैं बताऊं, 2022 में जो डीआई पूछा गया था, क्यों टाइम टेकिंग था 21 की अपेक्षा, बहुत टेक्निकल लोग पेपर आपके बनाते हैं। मतलब ये जो ऐसा वेबसाइट से, एक स्मार्ट कीड़ा करके वेबसाइट है, है ना, स्मार्ट कीड़ा है, और इंडिया ब्रिक्स है, इंडिया ब्रिक्स, इस वेबसाइट से आपके हूबहू क्वेश्चन थे भाई, हूबहू क्वेश्चन इंडिया ब्रिक्स से थे डीआई के क्वेश्चंस, ये ध्यान रखिएगा। ऐसे ही कई ऐसे वेबसाइटें हैं जो वहां से टेक्निकल लोग कॉपी पेस्ट, हाँ डिजिट चेंज हो जाएगा, क्वेश्चन तरीका पूछने, लेकिन पैटर्न आपका ऑलमोस्ट वही रहता है, किस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ये ध्यान रखिएगा। तो ये इंडिया ब्रिक्स हो गया। ये सब चीजें कई ऐसे वेबसाइटें हैं जो आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, मैं और कई सारे सोर्स में आपको बता दूंगा कि जहां पर ये चीजें आपको पता चल जाएंगे। इंडिया बिक्स से भी क्वेश्चन उठाया गया, स्मार्ट कीड़ा से भी उठाया गया था, 2021 में भी उठाया गया था इससे क्वेश्चंस, ठीक है। तो ये आपके कुछ ऐसे वेबसाइट हैं, ठीक, तो उनसे आप प्रैक्टिस भी कर सकते हो। और आप अगर हमारे साथ जुड़ते हो, प्रीवियस पेपर तो आप हल ही करिए। अगर आप हमारे साथ जुड़ते तो ऑलरेडी हम ऐसे ही कई जो आपके बोला जाए कि जहाँ से बीटेक और टीसीएस वाले क्वेश्चन उठाते हैं ना, जो आपके इनको पेपर करा रहा है, कोई ऐसा ही बंदा है जो इसका पेपर सेट करता है, जो टेक्निकल बैकग्राउंड से लोग हैं, क्वेश्चंस उठाते हैं। क्योंकि ये सब जो वेबसाइट है ना, यहाँ से जो कंपनी जो होती है रिक्रूटमेंट एक तरह से बोला जाए, उनके क्वेश्चंस यहाँ पड़े होते हैं, वहाँ पे कैंपस सिलेक्शन के क्वेश्चंस यहाँ पे होते हैं, उस टाइप के क्वेश्चंस होते हैं। तो उन क्वेश्चनों को आपको पेपर में दिया जा रहा है, इसका मतलब कोई बंदा इन सब वेबसाइट के बारे में जानता है। तो हमारी भी जो प्रैक्टिस होती है ना, हम भी जो कराते हैं आप लोगों को, इन्हीं सब वेबसाइटें और भी कई सारी वेबसाइटें हैं, उनके ही माध्यम से क्वेश्चन उठा के आपको प्रैक्टिस कराया जाता है। ठीक है, तो ये आपका ये होना चाहिए कि प्रीवियस पेपर आप अच्छे से एनालाइज कर लो, डीआई पे practice set जितना हो सके, जितना आपने डीआई पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उसको एक बार हल कर लो, और जो मैंने ये वेबसाइट्स बताए हैं और आप हमारे प्रैक्टिस से जुड़े हो तो हम ऑलरेडी टेस्ट लेते रहते हैं, तो वहाँ से आप कर सकते हो डीआई का प्रैक्टिस। और डीआई की किताब भी ले आ सकते हो, मार्केट में कई सारी हैं, तो उससे भी थोड़ा आप बेसिक से एडवांस में जाओगे। अगर शुरुआत करना चाहते हो तो डीआई की किताब ले लो मार्केट से, कोई भी किताब ले लो जिसमें बेसिक से एडवांस तक दिया गया हो। ठीक है, तो वो चीजें आप कर सकते हो। Test Series के लिए मैंने बताया है कि Test Series ऑलरेडी चल रही है, यही रामबाण है आपको। अगर Test Series आप जितना ज्यादा सॉल्व करोगे उतना ही आपका अभ्यास अच्छा हो जाएगा। ठीक, और भी अगर कोई प्रश्न है आपको इसको लेकर कि इस चौवन दिन में क्या कैसे पढ़ें, तो सबसे पहले आप डीआई पे फोकस रहिए, हिंदी पे रहिए, करंट अफेयर पे रहिए और जनरल अवेयरनेस वाला पार्ट रहिए। बाकी जो पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी आपने जितना पढ़ा है उसको रिवाइज पर्टिकुलर करते रहिए। ठीक है, करंट अफेयर पे जरूर फोकस रहिएगा और डीआई को जरूर आप अपना हमेशा जो भी आपको समय मिले रोज कम से कम 20 क्वेश्चन 25 क्वेश्चन का टारगेट करिए कि हमें डीआई करना ही करना है, तभी आप एक अच्छे स्कोर पर पहुँच पाएँगे। ठीक है, तो ये आपकी स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। आपका EXAM DATE आ चुका है तो बस अब सब कुछ छोड़ छाड़ के इतने समय में आप ऑनलाइन क्लासेस मत लो। डीआई में जहाँ आपको दिक्कत होती है जिस प्रकार की डीआई सॉल्व करने के लिए, उसकी भलाई क्लासेस आप कर लो। बाकी हिस्ट्री पॉलिटी क्लास आप नोट्स को प्रेफर करो अंतिम समय में, सबसे जरूरी है। जितना ज्यादा आप नोट्स पढ़ सको, जितने ज्यादा क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस कर सको, उतना जरूरी है। वीडियो क्लासेस में आपका समय जाएगा, ठीक है, इस वजह से हम लोग मैक्सिमम अपने बैच में सिर्फ प्रैक्टिस पे फोकस किए हैं। तो जिसको भी कोई समस्या है, कोई दिक्कत है, आप कमेंट करके ज़रूर बताइए, हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपकी समस्याओं का समाधान किया जाए। जो भी दिक्कत आ रही है आप, आप जरूर खुल के बताइए। प्रैक्टिस के लिए जो जुड़ना चाहते हैं तो आप Pariksha Plus ऐप या live dot Pariksha plus dot O R G से आप Test Series बैच से जुड़ सकते हैं। वो एक Test Series ही है, प्रैक्टिस बैच ही है, उसमें वीडियो क्लासेस आपको डीआई का स्पेशल दिया गया है कि आप अच्छे से देख सकिए। तो चलिए इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूँ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।